संजू सैमसन के सामने भले ही बल्लेबाजी में ऋषभ पंत पीछे रह गई, लेकिन जब बात आती है टीम की जीतने की तो इस मैच में ऋषभ पंत ने बाजी मार ली है, क्योंकि डीसी अभी भी क्वालिफाई कर सकता है, उनकी उम्मीदें बरकरार है। डीसी फिलहाल पांचवें स्थान पर पहुंच गई है इसी जीत के साथ। डीसी के आगे सनराइज हैदराबाद और लखनऊ जैसा टीमें हैं। इनमें से एक टीम आज हारेगी और शायद डीसी से नीचे भी जा सकते हैं, लेकिन अगर डीसी आने वाले दोनों मैच ही जीत लेता है तो उनकी उम्मीदें जिंदा रहेगी, क्योंकि Delhi Capital ने Rajasthan Royals को 20 रनों से हरा दिए हैं। Delhi Capital ने आखिरी की 3 ओवर में 50 रन ठोके थे और इसी की वजह से Delhi Capital ने 221 रन बना लिए थे। वो आखिरी की 3 ओवरों में 50 रन ठोकना ही इस मैच का डिफरेंस था। दिल्ली वो टीम है जिन्होंने पहले की 5 मैचों में सिर्फ एक ही मैच जीता था, लेकिन आखिर की 7 मैचों में से 5 मैच जीतकर इस समय प्लेऑफ की उम्मीदों पर बैठा है। तो इस तरह से ऋषभ पंत की टीम में जलवा जलाल कर दिया और आखिरी की मैचों में कमाल कर दिया। फिलहाल सीएसके की 12 पॉइंट्स है, सनराइज हैदराबाद की भी 12 पॉइंट्स है, लखनऊ का 12 पॉइंट्स है, डीसी का भी 12 पॉइंट्स है। और ये 12 पॉइंट्स वाला टीमों में से 2 टीम होगा जो प्लेऑफ में पहुंचेगा, लेकिन कौन सा 2 टीम प्लेऑफ में पहुंचेगा ये तो आने वाला पल ही बताएगा, लेकिन फिलहाल इस समय दौड़ पे बनी हुई है। इन चारों टीमों से सिर्फ 2 टीम नंबर 3 और नंबर 4 में फिनिश करेगा, लेकिन कौन सा करेगा ये तो देखने वाली बात होगी। जिन टीमों के पास 8 पॉइंट्स है, आरसीबी और पंजाब, उनकी राहें लगभग खत्म हो गई है। एमआई और जीटी प्लेऑफ से पहले ही बाहर हो चुका है। लेकिन गजब की बात यह है कि 56 मैचों के बाद भी आपको पता नहीं चल रहा है कि कौन सा टीम क्वालिफाई करेगी। इस मैच के बाद इंडियन फैंस भी काफी खुश होंगे क्योंकि कुलदीप फॉर्म में आ गए हैं और इंडियन टीम और भी मजबूत नजर आ रहा है। कुलदीप ने शानदार गेंदबाजी की, 4 ओवर 25 रन और 2 विकेट, यही फॉर्म चाहिए हमें विश्व कप में। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि फर्स्ट चॉइस विकेट कीपर कौन होगा। मेरे ख्याल से तो संजू सैमसन। संजू सैमसन 45 गेंद पर 86 रन बनाकर खेल रहा था और एक कैच बाउंड्री लाइन पर जाता है, वो छक्का हो जाता है, लेकिन अंपायर एक गलत डिसीजन देता है, संजू सैमसन को आउट देता है और जिसकी वजह से राजस्थान ने यह मैच हारा है। नहीं तो यह मैच राजस्थान का था। अंपायर की इस गलती की वजह से इस मैच को दिल्ली ने जीता। संजू सैमसन ने कहा ठीक है, पार्ट ऑफ गेम है, होता है, कभी आपकी हक में फैसला आएगा तो आपकी विपरीत भी कभी फैसला जा सकता है। संजू भी जानता है कि विश्व कप खेलना है और वह अच्छा प्रदर्शन करना है, छोटी मोटी बातों पर आपको लगे रहना नहीं है, विश्व कप में आपको बड़ा बात करना है।
ये साल संजू सैमसन के लिए कमाल का रहा है। लगभग हर मैच में संजू सैमसन ने रन बनाए हैं और अच्छी गति से बनाए हैं। संजू सैमसन Rajasthan Royals के लिए सबसे ज्यादा रन बना चुका है, एक विकेट कीपर के रूप में सबसे ज्यादा रन बना चुका है, एक कप्तान के रूप में भी सबसे ज्यादा रन बना चुका है। संजू सैमसन ने हर तरफ जलवा जलाल किए हैं। पांच अर्धशतक 11 मैचों में लगाए हैं संजू सैमसन ने। लेकिन कुल मिलाकर 222 का टारगेट लेकर Rajasthan Royals मैदान में उतरे और सिर्फ 201 रन ही बना पाए और इस तरह से 20 रन से हार गए Rajasthan Royals. इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।